नमस्कार दोस्तों, आज हम करेंगे हिस्ट्री के टॉप 50 क्वेश्चंस जो बार-बार बहुत सारे एग्जाम्स में रिपीट हुए हैं और अभी रिपीट होंगे भी आगे, ठीक है। चलिए तो अब हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, नवपाषाण काल के लोगों द्वारा पाला गया प्रथम पशु था? भेड़, बकरी, कुत्ता, घोड़ा। तो देखिए इसमें आपका आंसर होगा भेड़, ठीक है। देखिए कई सारे स्टूडेंट्स कह रहे होंगे कि भाई सबसे पहले तो मानव ने कुत्ता पाला था तो फिर भेड़ कहाँ से हो गई। देखिए यहाँ प्रश्न में पूछा हुआ है नवपाषाण काल के लोगों द्वारा, ठीक है। तो नवपाषाण काल के लोगों द्वारा तो भेड़ पाली गई थी प्रथम। यदि यहाँ प्रश्न होता कि मनुष्य द्वारा पाला गया सबसे पहला जानवर क्या है, तब कहेंगे आप कुत्ता, ठीक है। अगर नवपाषाण काल लगा देगा तो उसमें आएगी भेड़। हड़प्पा की सभ्यता निम्नलिखित में संबंधित है, कांस्य युग, नवपाषाण युग, पुरापाषाण युग, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो हड़प्पा सभ्यता है वो किससे संबंधित है, डी ऑप्शंस भी देख लेते हैं इसके आगे। देखिए एक मिनट है, पुरापाषाण या लौह युग, तो हड़प्पा सभ्यता है कांस्य युग से संबंधित, ठीक है। सिंधु नंबर तीन प्रश्न देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे विष्णु की, ब्रह्मा की, इंद्र और वरुण या पशुपति की। तो हमें पता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो है पूजा करते थे पशुपति की, ठीक है। एक आपने जो है नॉर्मली मैंने कहा है आपसे, जैसे एनसीईआरटी की सीरीज हम पढ़ रहे हैं तो आप उस सीरीज को पढ़ेंगे तो आपको ये प्रश्न रटने नहीं पड़ेंगे, वहाँ से चीज़ें आपको पता चल जाएंगी, ठीक है। तो पशुपति की है क्योंकि वहाँ पर एक आपको मिलेगा व्यक्ति, मतलब सींग वाला, ठीक है, एक पशुपति जो है उसकी मूर्ति मिलेगी। चलिए आगे देखते हैं। नंबर चार प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किसे मृतकों का टीला कहा जाता है? हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, कालीबंगा, बना वनवाली। तो देखिए मृतकों का टीला मोहनजोदाड़ो को कहा जाता है, या फिर कह सकते हैं मोहनजोदाड़ो का अर्थ है मृतकों का टीला। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए पांचवा, मोहनजोदाड़ो कहाँ पर स्थित है? तो मोहनजोदाड़ो स्थित है पंजाब, सिंध, गुजरात, उत्तर प्रदेश। तो ये है सिंध में, ठीक है, जो कि वर्तमान में कहाँ है? पाकिस्तान के पास है। ये मोहनजोदाड़ो वाला जो एरिया है पाकिस्तान के हिस्से में है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, मानव द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का उपयोग किया गया? तांबा, चांदी, कांसा, पीतल। तो मानव द्वारा सर्वप्रथम जिस धातु का उपयोग किया गया वो है तांबा।
नेक्स्ट प्रश्न देखिए सातवां, सिंधु घाटी की पहचान निम्नलिखित में से है। सुंदर मूर्तियां, धर्म और दर्शन शास्त्र, आर्थिक और सामाजिक सुधार या शहर योजना प्रणाली। तो इसकी जो पहचान है या खास बात वो क्या है सिंधु घाटी की? शहर योजना प्रणाली, ठीक है। इसमें सड़कें जो है 90 डिग्री पर एक दूसरे को काटती थी, ठीक है। जो वर्तमान में जैसे शहर बसे हुए हैं ऐसे ही सिंधु घाटी सभ्यता में बसे हुए थे। आठवां प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वेद सबसे प्राचीन है? आपके सामने ऑप्शन है सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ऋग्वेद, उपनिषद। तो सबसे प्राचीन जो वेद है वो क्या है आपका? ऋग्वेद, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर नाइन देखिए, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी का जिक्र है सरस्वती, गंगा, यमुना, सिंधु। तो सबसे पवित्र नदी ऋग्वेद के अनुसार है सरस्वती, ठीक है। चलिए अब आगे प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर दस, प्राचीन हिंदू विधि का लेखक किसको माना जाता है? वाल्मीकि, वशिष्ठ, पाणिनि या मनु? तो प्राचीन जो विधि का, हिंदू विधि का लेखक है वो कौन है? मनु, ठीक है। वाल्मीकि ने रामायण लिखी थी और पाणिनि कौन है? व्याकरण के ज्ञाता, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ऋग्वेद में वर्णित देवताओं में सबसे प्रमुख देवता कौन है? इंद्र, सूर्य, विष्णु या ब्रह्मा? तो ऋग्वेद में सबसे महत्वपूर्ण जो देवता है वो है इंद्र। प्रश्न नंबर बारह देखिए, वैदिक देवता इंद्र थे पवन के, शाश्वतता के, बादल के, अग्नि के। तो वैदिक देवता इंद्र ईश्वर थे बादल के, ठीक है, बादलों के देवता हैं इंद्र, ये आप लोग जानते ही होंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर थर्टीन, पुराणों की कुल संख्या कितनी है? ए बीस, बी सोलह, सी चौदह या डी अठारह, ठीक है। तो पुराणों की कुल संख्या है अठारह। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? बोधगया, पाटलिपुत्र, लुम्बिनी या वैशाली? तो हमारा आंसर होगा इसमें सी, यानी लुम्बिनी में हुआ था। अगला प्रश्न देखिए पंद्रहवा, देखिए क्या है, गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? लुम्बिनी, श्रावस्ती, कुशीनगर या बोधगया? तो गौतम बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी वो कुशीनगर में हुई थी, ठीक है। लुम्बिनी में क्या हुआ था अभी हमने पढ़ा है, लुम्बिनी में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। बोधगया कौन सा स्थान है जहाँ पर उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था, ठीक है। और कुशीनगर कौन सा स्थान है जहाँ पर उनकी मृत्यु हुई।
चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भगवान बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? भगवान बुद्ध ने बोध गया, सांची, सारनाथ या कुशीनगर। तो आपने अभी देखा कहाँ पर दिया है, ये सारनाथ में प्रथम उपदेश दिया। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म के असली संस्थापक माने जाते हैं? ऋषभदेव, पार्श्वनाथ, नेमिनाथ या वर्धमान महावीर। तो जैन धर्म के असली संस्थापक माने जाते हैं वर्धमान महावीर। चलिए अगला प्रश्न देखिए, महावीर का जन्म कहाँ हुआ? सारनाथ, लुम्बिनी, कुंडलग्राम, वैशाली या नालंदा। तो इनका जन्म हुआ था सी, कुंडलग्राम यानी वैशाली में। अगला प्रश्न देखिए, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? महावीर स्वामी, पार्श्वनाथ, ऋषभदेव, शंकरादेव। तो इनके प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभदेव। ये महावीर स्वामी कौन से तीर्थंकर थे, ये प्रश्न आपके लिए है। प्रथम कौन थे? ऋषभदेव। ये कौन से थे महावीर स्वामी, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। चलिए आगे चलते हैं। पटना शहर का पुराना नाम है पाटलिपुत्र, कन्नौज, कौशाम्बी, कपिलवस्तु। तो पाटलिपुत्र का पुराना नाम, सॉरी पटना का पुराना नाम है पाटलिपुत्र। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए, भारत का प्रथम साम्राज्य निर्माता कौन सा वंश था? नंदवंश, मौर्य वंश, गुप्त वंश या इनमें से कोई नहीं। तो साम्राज्य निर्माता यानी जिसने अपना साम्राज्य को ज़्यादा फैलाया था तो वो था मौर्य वंश। और इसके संस्थापक कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य, जिनके गुरु कौन थे? चाणक्य। देखिए दोस्तों, ये तो मैंने आपको यहाँ पर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस है एक तरीके से। यदि आपको जीके पर बहुत अच्छी कमांड करनी है तो आपको एनसीईआरटी की बुक्स पढ़ आनी चाहिए, और वो मैंने पढ़ाई हुई भी है। सिक्स क्लास की एनसीईआरटी ख़त्म हो चुकी है चैनल पर, तो आप उसे देख सकते हैं, जहाँ से ये सारे प्रश्नों की कहानी आपको वहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है, बाकी यदि आप इन्हें भी रट लेते हैं तो ये भी आपका फ़ायदा देंगे। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मेगस्थनीज किसके दरबार में था? चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, हर्ष या इनमें से कोई नहीं। तो मेगस्थनीज किसके दरबार में था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, भारतीय राष्ट्रीय पंचांग किस नाम से जाना जाता है? विक्रम संवत, शक संवत, हिजरी संवत या इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय राष्ट्रीय पंचांग जो है शक संवत के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आपको पता होना चाहिए, ये आपका होमवर्क है कि विक्रम संवत, शक संवत और हिजरी संवत की शुरुआत कब कब हुई थी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं।
चाणक्य को निम्नलिखित नाम से भी जाना जाता है, यानी चाणक्य का दूसरा नाम बताना है आपको। ऑप्शन है समुद्रगुप्त, विष्णुगुप्त, श्रीगुप्त या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर है आपका विष्णुगुप्त, चाणक्य का दूसरा नाम। अशोक किस वंश से संबंधित था? मुगल वंश, गुप्त वंश, मौर्य वंश या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर होगा मौर्य वंश। ठीक है, मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य। और चंद्रगुप्त का बेटा था बिंदुसार, बिंदुसार, ठीक है, बिंदुसार था। और बिंदुसार का बेटा कौन था? अशोक। बिंदुसार का बेटा था अशोक। ठीक है, आगे चलते हैं। सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है? सारनाथ में, देखिए ये सभी प्रश्न आपके जो है एनसीईआरटी से आए हुए हैं। ठीक है, मोस्ट ऑफ इसमें से जो है एनसीईआरटी से ही आए हुए प्रश्न होते हैं। ठीक है, एनसीईआरटी से। तो सारनाथ में अकबर, अशोक, शेरशाह, शाहजहां, तो इसका आपका आंसर है बी, जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पर भी। ठीक है, तो है अशोक। चलिए आगे चलते हैं। चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त द्वितीय, अशोक या बिंबिसार। तो चाणक्य जो है चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था और चंद्रगुप्त मौर्य का गुरु भी था। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य किस वंश से संबंधित हैं? गुप्त वंश, मौर्य वंश, हर्यक वंश या इनमें से कोई नहीं। तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य संबंधित हैं गुप्त वंश से। ठीक है, मौर्य वंश से जो संबंधित हैं वो चंद्रगुप्त मौर्य है। ठीक है, ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य गुप्त वंश से संबंधित हैं। देखिए चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय जितने भी नाम हैं ये सभी गुप्त वंश से संबंधित हैं। मौर्य वंश से सिर्फ चंद्रगुप्त मौर्य संबंधित हैं। नेक्स्ट देखिए, भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं? चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, विक्रमादित्य या स्कंदगुप्त। तो भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को, और ये भी किससे संबंधित हैं? गुप्त वंश से संबंधित हैं। ठीक है, वराहमिहिर थे एक महान कवि, दार्शनिक, खगोलविद या ज्योतिषी। तो वराहमिहिर थे एक खगोलविद। चलिए आगे देखते हैं। चीनी यात्री हुएनसांग निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान भारत आया? अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, हर्षवर्धन या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। तो हुएनसांग है से स्टार्ट है, तो इसमें देख लीजिए है से कौन सा नाम आता है, तो आपको याद भी हो जाएगा, यानी हर्षवर्धन। ठीक है, तो हुएनसांग आता है हर्षवर्धन के काल में।
नेक्स्ट प्रश्न देखिए, हिजरी संवत कब शुरू हुआ? मैंने आपको बताया था शक संवत कब शुरू हुआ है, और यहाँ हिजरी संवत का, सॉरी मैंने आपको आगे पढ़ाया था उसमें, तो आपको बताना है कि शक संवत कब शुरू हुआ था। हिजरी संवत का आंसर आपको मिल जाएगा। हिजरी संवत शुरू हुआ था अठहत्तर में, अट्ठावन ईस्वी में, 670 या 622 ईस्वी में। तो हिजरी संवत शुरू होता है 622 ईस्वी में, ठीक है। आपके इन जो बचे हुए प्रश्न जो थे उनके आंसर इनमें से ही हैं जो ये रखे हुए हैं यहाँ पर। अब आपको पता करना है कि इनमें से कौन सा किसका है। थोड़ी सी मेहनत कर लीजिए आप भी, ठीक है। बाकी तो आपको ये क्रीम क्वेश्चन मिल ही रहे हैं। आर्यभट्ट भारत के प्रसिद्ध थे कवि, भौतिक विज्ञानी, गणितज्ञ या वैद्य। तो आर्यभट्ट थे एक गणितज्ञ, ठीक है। निम्न शासकों में से किसने प्रत्येक पाँच वर्ष पर प्रयाग में धार्मिक सम्मेलन किया? अशोक, कनिष्क, हर्षवर्धन या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। तो प्रत्येक पाँच वर्ष पर ये वहाँ जाकर के अपना सभी जो धन था दान कराते थे, उसके बाद नया धन कमाते थे और फिर पाँच साल बाद उसे पूरे का पूरा फिर से दान कर देते थे। वो थे हर्षवर्धन। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से सबसे अधिक सुधारवादी भक्ति संत कौन थे? रामानंद, तुलसीदास, कबीर या नामदेव। तो सुधारवादी भक्ति संत सबसे अधिक थे कबीर, ठीक है। चलिए, अजंता और एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात। तो अजंता एलोरा की गुफाएं स्थित हैं महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न देखिए, सूफी संप्रदाय का उद्भव हुआ हिंदुत्व से, सिख सिख से या फिर इस्लाम से या बौद्ध से। तो सूफी संप्रदाय इस्लाम धर्म से संबंधित है। अगला प्रश्न देखिए, गौतमेश्वर की मूर्ति कहाँ स्थित है? पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या उड़ीसा। तो गौतमेश्वर जो है एक जैन धर्म से संबंधित मूर्ति है, काफ़ी बड़ी मूर्ति है और इस मूर्ति की खास बात है ये 30 किलोमीटर दूरी से भी दिखाई जाती है और हर 12 साल में इसका महाअभिषेक होता है दूध से, सोने के सिक्कों से और जो है केसर से। और ये मूर्ति स्थित है कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में, ठीक है। बहुत फेमस है ये गौतमेश्वर की मूर्ति। मोहम्मद साहब के जन्म पर निम्नलिखित में से कौन सा पर्व मनाया जाता है? ईद उल जुहा, ईद ए मिलाद उन नबी, बकरीद या ईद। तो मोहम्मद साहब के जन्म पर मनाया जाता है ईद ए मिलाद उन नबी।
देखिए जितने प्रश्न हम पढ़ रहे हैं आपको ये तो आने ही चाहिए, ठीक है, यहीं से काफ़ी प्रश्न बन जाएंगे आपके। मीनाक्षी मंदिर कहाँ अवस्थित है? उड़ीसा, मदुरई, जयपुर, आगरा। तो मीनाक्षी मंदिर स्थित है मदुरई में, और मदुरई कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में, ठीक है। ये प्रश्न भी पूछा हुआ था, मदुरई कहाँ पर स्थित है, तो ये तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अंकोर वाट कहाँ स्थित है? वियतनाम, तिब्बत, इंडोनेशिया या कंबोडिया? तो अंकोर वाट स्थित है कंबोडिया में। अगला प्रश्न देखिए, खजुराहो के मंदिर किसके शासनकाल में बनवाए गए हैं? तो खजुराहो के मंदिर चोल, पल्लव, चंदेल, कुषाण किसके शासनकाल में बन बनवाए गए हैं? काफ़ी फेमस है। तो ये है आपका सी, चंदेल के काल में, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। चार मीनार कहाँ स्थित है? हैदराबाद, अहमदनगर, अहमदाबाद, फतेहपुर सीकरी। तो चार मीनार स्थित है हैदराबाद में। अगला प्रश्न देखिए, चार आश्रम निम्नलिखित में से संबंधित थे। जीवन के चरणों से, जाति से, राजा और महात्माओं के निवास स्थान से, आर्य समाज के धार्मिक और पूजनीय स्थल से। तो मैं आपको बताऊं, चार आश्रम की ये बात कर रहा है जिनकी, वो संबंधित है जीवन के चरणों से, ठीक है। यानी उन्होंने जीवन के चरणों को चार भागों में विभाजित कर दिया था। यानी मान लीजिए एक व्यक्ति सौ साल जीता है तो पच्चीस पच्चीस करके उन्हें डिवाइड किया हुआ था, ठीक है। तो पहला जो आश पहला था ब्रह्मचर्य, दूसरा था गृहस्थ, तीसरा था वानप्रस्थ और चौथा आश्रम था संन्यास। अगला प्रश्न देखिए, दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला शासक, ठीक है, यही पहली महिला सुल्तान भी थी, ठीक है। तो चांद बीबी, रजिया सुल्तान, जीजीबाई, जीजाबाई सॉरी, बेगम हजरत महल। तो ये थी दिल्ली पर शासन करने वाली प्रथम महिला शासक रजिया सुल्तान। नेक्स्ट प्रश्न की बाजार नियंत्रण प्रणाली किसने प्रारंभ की? औरंगजेब, अलाउद्दीन खिलजी, चंद्रगुप्त मौर्य, शाहजहां। तो बाजार नियंत्रण प्रणाली इंपॉर्टेंट है सभी प्रश्न, ये शुरुआत की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला प्रश्न देखिए, रणथंभौर क्या है? एक मुगल महल, एक राजपूत दुर्ग, खिलजियों की राजधानी, बौद्धों की तीर्थ यात्रा का केंद्र। तो रणथंभौर है एक राजपूत दुर्ग।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सेना को नगद वेतन देने की प्रणाली का विधान किसने किया? इब्राहिम लोदी, इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी या बलबन? तो इसमें भी आपका आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, सी। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किसने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी, देखिए यहाँ से मैं आपको एक बता दूं, इसी देवगिरी को दौलताबाद कहा जाता है, ठीक है, दौलताबाद, पहले इसको दौलताबाद कहा जाता था, देवगिरी को दौलताबाद। ये प्रश्न भी आया हुआ है, किसका मतलब दौलताबाद का वर्तमान नाम क्या है, तो देवगिरी। इल्तुतमिश, गयासुद्दीन बलबन, अलाउद्दीन खिलजी या मोहम्मद बिन तुगलक। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा प्रश्न है। तो दिल्ली से दौलताबाद, फिर दौलताबाद से दिल्ली, ये राजधानी स्थानांतरित करते थे मोहम्मद बिन तुगलक। इन्हें पागल बादशाह कहा जाता था, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट था और उस समय वो चीज़ें लागू कर रहा था जो 200 साल बाद लागू हुई, ठीक है, यानी ये 200-300 साल आगे की सोच पाता था बंदा। और मोहम्मद बिन तुगलक की खास बात ये थी कि जब ये राजधानी चेंज करता था, मान लीजिए दिल्ली से दौलताबाद गया तो पूरी राजधानी के लोगों को अपने साथ ले जाता था, कुत्ते, बिल्ली, गाय, भैंस, सब जितनी भी चीज़ें थी सब इसके साथ जाती थी, ठीक है। तो जब राजधानी चेंज होती थी तो कुछ छोड़कर नहीं जाता था, कुत्ते बिल्ली सब साथ ले जाता था, इसलिए इसे पागल बादशाह कहते थे। देखिए अगला प्रश्न क्या है आपका, पहला मुस्लिम आक्रमणकारी सन सत्तर सात सौ बारह ईस्वी में भारत आया था, उसका नाम क्या था? तो ये प्रश्न ना तो ऑप्शन है इसके ना कुछ है, ये प्रश्न आपके लिए लास्ट में छोड़ा गया है। अब आप इसका आंसर दीजिए कि इस जो है कौन था। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका आंसर ज़रूर बताऊं, पर तब तक आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिएगा। चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग. और यदि आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए और कमेंट ज़रूर करिए कि कैसा लग रहा है आपको। Thank you for watching.